तो गाइज़ इस एलईडी चेसर को बनाने के लिए हमें सबसे पहले कुछ इस टाइप का एक रोलर कोस्टर लेना होगा। तो ये रोलर कोस्टर मैंने कैसे बनाया मैं बता देता हूँ। जो आपका फॉइल का है या फिर कोई भी आप पीवीसी पाइप ले सकते हैं इसकी जगह, ओके। तो ये साइज़ का मैंने इसमें पाँच चैनल बनाऊँगा मैं, ओके। तो यहाँ पे मैंने वो जो फ़ैन आता है वो वाला फ़ैन ही मैंने यहाँ कनेक्ट कर दिया है, उसका ब्लेड काट दिया है और मतलब एक पुली टाइप का। और ये पीछे एक मैंने प्लास्टिक का एक कैप, उसके ऊपर एक एल्युमिनियम का रॉड, उसको मैंने वहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, ओके। तो अब आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। तो गाइस अब आपको एक ऐसा कुछ एल्युमिनियम का एक शीट लेना होगा। तो इसमें मैंने गड़बड़ की थी, वो गड़बड़ मैं आप आपका आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग इसको जो है एक राउंड शेप में हम लोग इसको कनेक्ट मतलब लगाएंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पे एक स्क्रू लगा के उसके बाद इसको हम लोग राउंड में घुमा के लगा देंगे, ओके। तो इसको मैं लगा लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो गाइस अब हमें एक उस जो एल्युमिनियम का रॉड है वहाँ पे एक वायर ऐसे कुछ कनेक्ट कर देना है, क्योंकि ये जो एल्युमिनियम का शीट है इसी में करंट थ्रो होगा, ओके। तो वहाँ पे हमें एक राउंड शेप दे देना है, ओके। और ये इतना तक कंप्लीट हो गया है। और जो वायर है वो वायर आपको वहाँ पे अच्छे से लपेटना है, क्योंकि वहीं से हम लोग का जो फेज़ है, फेज़ या फिर फेज़ समझ लो, वहाँ से फेज़ जाएगा, वो आगे मैं आपको बताऊंगा।
तो गाइस उसके बाद आपको एक ऐसा टाइप का एक कंटेनर लेना होगा जिसमें मैंने एक मोटर वहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, फाइव वोल्ट का है ये, फाइव वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट आप चला सकते हो, ओके। और वहाँ पे मैंने एक एल्युमिनियम का शीट लिया है जिसको मैंने ऐसे कुछ एंगल टाइप में बना के लगा दिया जिसमें हमारा मोटर राउंड करेगा। वहाँ पे एक न्यूट्रल का वायर, एक फेस न्यूट्रल का वायर हमें वहाँ से निकाल देना, ओके। और ये एक जो ये फेस का वायर है इसे हमें एक कॉमन होता है ना, तो कॉमन को हमें वहाँ पे लगाना, ओके। तो देखो मैंने यहाँ पे एकदम सिंपल जो बाहर से ना करो इसलिए मैंने अंदर से उसको कनेक्ट कर दिया है। आपको कनेक्शन थोड़ा अच्छा से करना है क्योंकि देखो ये काम एक एक्सपर्ट के लिए है। अगर आप थोड़ा मोड़ा नॉलेज रखते हो तो इसको मत बनाना क्योंकि ये थोड़ा डेंजरस हो सकता है आपके लिए। तो मैं आपको पहले ही वार्न कर दे रहा हूँ, बल्कि आप बनाना चाहो तो आप बना सकते हो, बहुत अच्छा है ये, ख़राब नहीं होता जल्दी क्योंकि ये पहले ज़माना में चलता था, अभी तो कम चलता है क्योंकि अभी तो आईसी सब आ गया है इसीलिए, ओके। तो हमें यहाँ इसको कुछ इस तरीके से लगाना है जो कि ये राउंड घूमेगा। अब आपको क्या करना है कि ऐसा कुछ पांच एल्युमिनियम का प्लेट लेना है, आपको कट करके इसमें होल कर लेना, ओके। और आपको एक लकड़ी का टुकड़ा लेना, आप कुछ भी ले सकते हो। और ये जो पांचों पत्ती है इसको हमें स्क्रू की सहायता से पांचों को यहाँ पे टाइट कर लेना है। तो मैं टाइट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पांचों प्लेट को कनेक्ट कर दिया है, ओके, देख सकते हो आप। और आपको भी कुछ इसी तरीके से कट करना है क्योंकि फिर गड़बड़ हो सकती है। तो आपको फिर इसको आपको ऐसे करके बिठाना है, ओके। तो आपको ऐसे करके इसमें बिठाना है, आप सीधा भी बैठा सकते हो। मैंने सीधा बैठाया था क्योंकि यहाँ पे मैं यहाँ ऐसे करोगे तो फिर आपका क्या होगा कि मोटर जो है ना उसके लिए आपको गियर मोटर चाहिए, जो कि मैं लगा नहीं रहा हूँ। इसलिए आपको इसको जितना हो सके ढीला रखना होगा। ये जो पांचों प्लेट है इसको ढीला रखना होगा कुछ इस, इस टाइप से सीधे, ओके। आपको सीधे रखना है क्योंकि अगर आप ज़्यादा अड़ाओगे तो फिर ये नहीं घूमेगा क्योंकि ये गियर मोटर नहीं है, ये तुरंत रुक जाएगा। तो आपको यहाँ पे इसको कनेक्ट कर लेना है। तो गाइस आप देखो ये गड़बड़ यहाँ हुआ था कि मैंने यहाँ पे छोटा प्लेट लगाया था, उसके वजह से जब राउंडिंग लेता है तो वो जल्दी जल्दी लाइट रन करेगा, इसलिए मैंने उसको खोल के यहाँ पे डबल पत्ती लगा दिया है, ठीक है। मेरे पास ज़्यादा बड़ा नहीं था तो मैं उसको चिपका के और फिर इसको ऐसे राउंडिंग में घुमा दिया। देखो आपका दो लेयर होना चाहिए, ओके। आपको कुछ इसी तरीके से लगाना है। तो अब हम लोग इसमें फिक्स कर रहे थे। गाइस देखो वहाँ पे मैंने वैसे नहीं लगाया, इसलिए मैंने बॉक्स को बीच में से सोल्डरिंग आयरन से वहाँ पे कट कर लिया और उसके बाद हमने यहाँ लगा दिया। देखो यहाँ कहीं नहीं अड़ रहा है अभी ये। ओके तो देख सकते हो अब हम लोग यहाँ पांचों जो चैनल का जो वायर है वो यहाँ से हम लोग निकाल देंगे। ओके जितना भी पांचों, जैसे पांच एलईडी आप जलाना चाहो तो पांचों निकाल सकते हो। वैसे आप इससे दस, बीस कितने भी एलईडी कनेक्ट कर सकते हो, पर इसमें आप दस एलईडी कैसे कनेक्ट करेंगे वो मैं आपको दिखाऊंगा दिवाली के दिन। दिवाली के एक दो दिन पहले वो वीडियो बनेगी, वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखो यहाँ पे मैंने पांचों वायर को कनेक्ट कर लिया है कुछ इस टाइप से। ओके तो यहाँ एक दो तीन चार पाँच, पांचों वायर कनेक्ट करके यहाँ मैंने बाहर निकाल लिया है। और वो जो आप रेड वायर देख रहे हो वो है कॉमन। ओके तो जितने भी लाइटों का, जितने भी आप जैसे दस एलईडी लगाओगे तो दसों एलईडी का एक एक वायर एक साथ आपको कनेक्ट करके वो जो कॉमन वाला वायर है, ये वाला नहीं, ये तो दोनों एसी में जाएगा। ओके तो ये दोनों है एसी का, तो आपको कॉमन में कनेक्ट करके, ओके, और उसके बाद आपको ये जो कॉमन है इस पर आपको कनेक्ट करके सबको लगा देना है। और बाकी जो पाँच पाँच एलईडी जो है पाँचों का एक एक करके वहाँ जो पाँच वायर है उसमें आपको कनेक्ट करना है। ये कॉमन का वायर है। ओके और कॉमन का वायर देख सकते हो, ये डायरेक्ट टू ट्वेंटी वोल्ट से आएगा। और वो जो ग्रीन वाला वायर है वो मैंने वहाँ पुली में कनेक्ट किया है ताकि जब ये घूमेगा तो वो जो पट्टी है उसमें ये टच होगा, तब यहाँ से फेज़ पाँचों में निकलेगा। अब आपको गाइस आपका आपको एक फाइव वोल्ट का चार्जर लेना होगा, आप ट्रांसफार्मर लगाना चाहे कुछ भी लगाना चाहे आप लगा सकते हैं। मैं तो प्रेफर करूँगा गाइस गियर मोटर लगाना, मेरे पास गियर मोटर नहीं था तो मैंने यही लगा दिया। तो इस चार्जर को हम लोग यहाँ पे लगा देना है और यहाँ पे इसका कनेक्शन कर देना। ओके तो मैं आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ। और यहाँ पे जो ग्रीन वाला और रेड वाला वायर है वो दोनों में कनेक्ट होगा इसका टू ट्वेंटी वोल्ट। ओके तो मैं आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो गाइस ये कंप्लीट हो चुका है। ओके यहाँ पे मैंने सारा कनेक्शन कर दिया। देखो टू ट्वेंटी वोल्ट दोनों में मैंने लगा दिया, ग्रीन में और एक जो रेड वाला आ रहा था उसमें। तो ये हो जाएगा हमारा टू ट्वेंटी वोल्ट। ओके ये टू ट्वेंटी वोल्ट का वायर है। और यहाँ चार्जर मैंने कनेक्ट कर दिया मोटर के साथ। तो चलो अब हम लोग इसकी टेस्टिंग करेंगे, पर टेस्टिंग करने से पहले मैं देख लेता हूँ कि ये अच्छे से घूम रहा है कि नहीं। और गाइस अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, क्या कर रहे हो, लाइक करना वीडियो को, बहुत मेहनत लगी है यार ये वीडियो बनाने में। तो गाइस अब देखो ये टेस्टिंग का टाइम है। तो देखो मैंने जितना पाँच एलईडी का पाँच वायर, ये ब्लू वाला जो पाँच वाला है पाँचों को उसमें कनेक्ट किया है, और बाकी जितना भी एक एक एलईडी का वायर है सब कॉमन में कनेक्ट किया है। ओके और गाइस मेरा जो पावर सप्लाई है वो बीच में नहीं चल रहा था, तो मैंने एक्सटर्नल पाँच वोल्ट का सप्लाई दिया है उसको चलाने के लिए। ओके तो अब आप इसकी टेस्टिंग देख लो ये किस तरीके से, मतलब बहुत अच्छा है गाइस, पर ये इसमें मेहनत बहुत लगेगी आपको। ओके और बहुत संभल के बनाना पड़ेगा, क्योंकि देखो यहाँ पे मैंने एक एक्सटर्नल वो कनेक्ट किया है चार्जर। ओके, मेरा वो चार्जर चल नहीं रहा था तो मैंने मोटर के लिए एक्सटर्नल कनेक्ट कर दिया है। तो गाइस ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ नीचे comment में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अरे नहीं अभी नहीं जा रहे, रुको एक और बात बताना था भूल गए। दिवाली के एक दो दिन पहले मैं दूसरी वीडियो अपलोड करूंगा इसी के ऊपर कि आप पूरा जो मैं अपने घर में लाइट लगाऊंगा वो मैं आपको फुल कंप्लीट दिखाऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना यार। और अब तक Instagram पर फॉलो नहीं किया हो तो Instagram पर फॉलो कर लो, क्योंकि फ़ोटो मैं अपडेट करते रहूँगा। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.